Hello friends, welcome to ixamBee. I am Susheel Ragade, ex manager Reserve Bank of India. और आज का जो वीडियो है वो है एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ये पोस्ट पे। और ये वीडियो मैंने क्यों बनाया है, ये बनाने का टाइमिंग क्या है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। तो क्या RBI grade B officer RBI का ईडी बन सकता है, ये क्वेश्चन है। At present how many EDs are there in RBI and who can become ED of RBI. तो ये एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, तो जिनको RBI में जाना है और फ्यूचर में देखना है कि किस टाइप का प्रमोशन होता है, क्या-क्या पोस्ट होती है, क्या-क्या पावर होती है, ये सारा आप इस वीडियो में आपको पता चलेगा। और ixamBee में हम आपको RBI के लिए प्रिपेयर कराते हैं, जिससे आपका जो प्रिपरेशन है वो 50% फास्टर वे में होगा, आपको टाइम मिलेगा रिवीजन करने के लिए, जिससे आप मल्टीपल रिविजन्स भी कर सकते हैं और आपका जो सक्सेस है वो आपको जल्दी मिलेगा। तो चलो यहाँ पे वीडियो स्टार्ट करते हैं। और अभी मैं ये आपको एक यहाँ पे एक बताना चाहता हूँ कि आपको कंटिन्यूसली आपका जो नॉलेज है वो अपग्रेड करना है। रिसेंटली ये एक 6 मंथ का कोर्स है, आई एम कोलकाता का कोर्स है। यहाँ पर 2 बार कैंपस इमर्शन होगा। अभी जस्ट मैं कैंपस इमर्शन करके आ रहा हूँ, अक्टूबर 30 से लेकर 1 नवंबर। फिनटेक के बारे में ये है, इसके ऊपर ब्लॉकचेन है, फिनटेक है। कंटिन्यूसली मैं कुछ ना कुछ चीज़ें सीखते रहता हूँ। थोड़ा सा ये महंगा कोर्स है, 6 महीने का कोर्स है, इसकी फ़ीस 6 लाख रुपए है। आप आई एम कलकत्ता के एलुमनाई बन जाएंगे, नेटवर्किंग कर सकेंगे और काफ़ी सारी नई नई अपॉर्चुनिटीज़ आपको ओपन होती रहेगी। आप depending upon how much money you can spend, how much time you can spend, आपके पास वो uh, ज्ञान लेने की इच्छा है या नहीं है, कुछ सीखना चाहते हैं, कुछ लर्न करना चाहते हैं, तो आप ऐसे छोटे मोटे सर्टिफिकेशन कर सकते हैं। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आपको भी ऐसा कंटिन्यूसली आपको सीखते रहना है, बायोडेटा को इम्प्रूव करते रहना है। तो यहाँ पर यह है, कल परसों ही न्यूज़ आया था कि RBI appoints Shri Manoranjan Mishra as a new executive director. ठीक है, आपको पता है RBI का स्ट्रक्चर मैं आपको दिखा दूंगा। और उसमें जैसे चीफ जनरल मैनेजर बनते हैं आप, उसके बाद ईडी का पोस्ट होता है। तो ईडी जो होते हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, उनके पास 3-4 डिपार्टमेंट का चार्ज होता है, जैसे एनफोर्समेंट डिपार्टमेंट है, रिस्क मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट है and department of external investment operation है। तो ये ईडी होते हैं। और RBI में जैसे मैंने स्टार्टिंग में जो क्वेश्चन पूछा कि RBI Grade B क्या ईडी बन सकता है, तो इसका आंसर ये है कि RBI में जो ईडी है वो ग्रेड बी ऑफिसर ही बन सकता है, बाकी कोई नहीं बन सकता। लेकिन उसके लिए क्या-क्या करना पड़ेगा वो मैं आपको बताऊंगा। यहाँ पर कल ही एक स्पीच आया था हमारे जो डेप्यूटी गवर्नर है RBI के राजेश्वर राव सर का, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट स्पीच है और आपने काफ़ी बार देखा भी होगा RBI के वेबसाइट पे। लेकिन क्या होता है ना, उसकी लैंग्वेज थोड़ी सी डिफिकल्ट होती है, तो इसलिए अभी मैंने पिछले 2-3 महीने से क्या किया, उसकी मैं समरी देता हूँ और उसके ऊपर कुछ क्वेश्चन बनाता हूँ, जिससे आपका वो टॉपिक अंडरस्टैंडिंग ईजी हो जाएगा। ये समरी है और उसके ऊपर एक क्वेश्चन बनाया, देखो why is it important to regulate the financial sector. तो अलग अलग पॉइंट्स लेके मैंने एक्सप्लेन किया कि स्टेबिलिटी के लिए है, कंट्रोल है, प्रोटेक्शन है, एफिशिएंसी है, प्रोएक्टिविटी है, कंसल्टेशन है, प्रिंसिपल बेस्ड अप्रोच है एंड लेवल प्लेइंग फील्ड है। तो इस तरीके से अगर आप करेंगे जो प्रिपरेशन है, तो आपका जो अंडरस्टैंडिंग है जनरल अवेयरनेस का या फाइनेंस का या इकोनॉमिक इश्यूज़ का, वो यहाँ पे काफ़ी इंप्रूव होगा। तो ये मैंने मेरे Telegram पे चैनल पे भी है, दिया है। और अभी आप में से जो सीरियस लोग हैं, सिंसियर लोग हैं, वो इसको स्टॉप करके यहाँ पर पढ़ेंगे। अदरवाइज फिर देखने वाले तो सिर्फ वीडियो कंज्यूम करते जाते हैं, उससे कोई सीखने का ट्राई नहीं करता। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जो भी मैं वीडियो में दे रहा हूँ, मेरे Telegram चैनल पे पोस्ट कर रहा हूँ, आपको सिंसियरली वो पढ़ना है। अब ये यहाँ पे एक सिर्फ मैंने एक क्वेश्चन एक्सप्लेन किया है, बाकी हमारे कोर्स में मैं काफ़ी सारा नियर अबाउट 200-300 पेज का भी कंटेंट हो गया है। इसके थ्रू आपका जो प्रैक्टिस है, इंट्रो का प्रैक्टिस होगा या फिर आप डिस्क्रिप्टिव आंसर राइटिंग का भी यहाँ पर आपका प्रैक्टिस अच्छे तरीके से होगा। जैसे मैंने जो क्वेश्चन पूछा था कि RBI में कितने एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है, तो अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये 15 एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं और हर ईडी के पास कुछ डिपार्टमेंट होते हैं, कभी एक डिपार्टमेंट होता है, कभी दो होते हैं, कभी तीन होते हैं। जैसे ही अगर आप देखेंगे यहाँ पे तीन डिपार्टमेंट है। अभी राजीव रंजन सर आपको पता है ये मॉनेटरी पॉलिसी डिपार्टमेंट के हेड है और एमपीसी के भी मेंबर है, इनके पास एक डिपार्टमेंट है। और यहाँ पर अगर आप देखेंगे सुधा बालकृष्णन मैडम, ये RBI की सीएफओ है। बहुत कम लोगों को पता होगा कि ऐसे कोई नाम का पोस्ट RBI में है। पहले जब ये पोस्ट क्रिएट किया था उस टाइम पे ऐसा डिस्कस हुआ था कि इसको हम डिप्टी गवर्नर लेवल रैंक का बनाते हैं, लेकिन आपको पता है कि RBI एक्ट में कुछ अमेंडमेंट करना पड़ता क्योंकि उसका मेंशन जो है डिप्टी गवर्नर पोस्ट का RBI एक्ट में है, तो हो नहीं पाया। इसलिए ये जो पोस्ट है अभी ये ईडी लेवल का पोस्ट है। मैडम के पास यहाँ पे डिपार्टमेंट का गवर्नमेंट बैंक अकाउंट्स है and corporate strategy and budgeting department है, बजट एंड फंड्स करके। तो ये है, आपको यहाँ पे पता होना चाहिए किस टाइप का ये ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर है RBI का। यह है RBI का ऑर्गेनाइज स्ट्रक्चर। सबसे ऊपर होता है सेंट्रल बोर्ड जो RBI को चलाते हैं। आप ज्वाइन करते हैं ग्रेड बी लेवल पे, उसके बाद ग्रेड सी है, डी है, ई है, एफ में पहले सीजीएम होते हैं, जो सीनियर होते हैं उनको पी सीजीएम कहते हैं, प्रिंसिपल सीजीएम, और इसमें से कुछ एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर भी बनते हैं। अगर आपको ईडी बनना है तो RBI Grade B ऑफिसर बनना पड़ेगा at the age of 21 to 25 के बीच में, और करियर में अच्छा परफॉर्म करना है, करियर पे कुछ दाग नहीं लगना चाहिए, यानी कि कोई बड़ी मिस्टेक आपके नाम पे नहीं होनी चाहिए। अगर ऐसे मिस्टेक होती है तो इसका मतलब होता है आप इररिस्पांसिबल हो, आप काम नहीं कर सकते, तो आपको ये बड़ी लेवल की पोजीशन नहीं मिलती है। सीजीएम लेवल तक आप जा सकते हो और उसमें भी आपको जो इंपॉर्टेंट काम वहाँ पे नहीं मिलेगा। और यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो हर डिप्टी गवर्नर के पास आ, कुछ डिपार्टमेंट का चार्ज होता है और कुछ ईडी उनके ऑर्गन स्ट्रक्चर में उनके अंडर होते हैं। तो जैसे मान लीजिए एमडी पात्रा सर है, तो इनके अंडर जो फर्स्ट रो में ये फर्स्ट पकड़िए, ये सेकंड, ये थर्ड और ये फोर्थ, तो ये number one, number two, number three, number four, यानी कि आपको पता चलेगा कि जो एमडी पात्रा सर है इनके अंडर कौन कौन से डिपार्टमेंट डिपार्टमेंट है। यहाँ के मैंने यहाँ पे टिक किया, ये सारे डिपार्टमेंट उनके यहाँ होते हैं। अगर आपको ईडी या डायरेक्ट डिप्टी गवर्नर बनना है तो आप 21 से लेके 25 के एज में अगर आप जाते हैं, अच्छा परफॉर्म करते हैं तो आप डेफिनेटली वहाँ पर जाएंगे। कभी-कभी कुछ लोग ऐसे बोलेंगे कि सर हमें तो आप बस RBI में जाना है, हमें तो ये इसका कुछ लेना देना नहीं, वो तो बहुत छोटी लेवल की सोच है। अभी मैंने देखा कुछ, मेरा एक वीडियो था, उसमें कुछ लोग कह रहे थे सर मुझे RBI में ना आप चपरासी बना दो।
तो खुद को इतना डाउनग्रेड नहीं करना है हमें, ठीक है। खुद को इतना काबिल एटलीस्ट समझना है, अगर नहीं भी है तो भी समझना है, और जब आप समझना चालू कर देंगे धीरे धीरे आप बनते जाएंगे, ठीक है। जब मुझे याद है जब हम RBI में आए थे तो सबको पूछे थे कि RBI में आप क्यों आए, तो वहाँ पे मुझे याद है सारे लोग गवर्नर, डिप्टी गवर्नर सारे लोग बैठे थे। मैं स्टेज पे गया, मैंने कहा कि मुझे RBI का गवर्नर बनना है। देखो ये बोलने में भी कभी कभी ना डेयरिंग लगता है, मैंने बोल दिया था उसमें उस टाइम पे। तो फिर वो हो जाने के बाद फिर जब वो हाई टी का टाइम होता है उसके बाद ब्रेक में फिर लोग मेरे पास आए, फिर बोलने लगे कि थोड़ा मुश्किल है। अ, मैंने कहा सर एक एग्जांपल है हमारे यहाँ पे, एम नरसिम्हम सर जो है वो बने थे, तो ऐसा कोई मुश्किल नहीं है। तो अगर आप समझेंगे तो कोई भी मुश्किल चीज़ आसान बन जाएगी, लेकिन सबसे पहले सोचना तो चाहिए। तो इसलिए कभी भी एम रखना है ना, वो बड़ा एम रखो, छोटा एम मत रखो, और कभी भी खुद को डाउनग्रेड मत करो। अभी क्या है काम की चीज़, काम की चीज़ यानी कि RBI में जाना है तो किससे जाना है, सेल्फ स्टडी कर सकते हैं या कोई मेंटर अवेलेबल है जो आपको गाइड करेंगे, या अदरवाइज़ हमारी यहाँ पे तीन बैचेस चालू है। मॉर्निंग की बैच है साढ़े सात बजे, इवनिंग की बैच है आठ बजे, इवनिंग की एक इंग्लिश मीडियम की बैच है सवा नौ बजे। अगर आपको इसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप यहाँ पे कॉल करके पूछ सकते हैं। तो यही पर्पस था इसमें कि आपको कुछ काम की चीज़ बताएं। ये इंटरव्यू में आ सकता है, एमसीक्यू में आ सकता है, फेज़ वन में जीए में आ सकता है, या आपको ईएसआई एफएम में भी आ सकता है, या इंटरव्यू में भी डेफिनेटली आएगा। और ये जो कंटेंट जो मैंने आपको दिखाया था उस टाइप का क्वालिटी कंटेंट आप एक बार पढ़िए और मुझे फीडबैक दीजिए कि आपको वो समझ में आया या नहीं आया, आपने पढ़ा तो क्यों पढ़ा, नहीं पढ़ा तो क्यों नहीं पढ़ा, और उसकी क्वालिटी कैसी है, इसके बारे में आप डेफिनेटली कमेंट करके मुझे बताएं, यानी कि आगे जाके मैं आपके लिए और अच्छा कंटेंट बनाता जाऊंगा। Thank you for watching this video and all the best for your studies and upcoming examinations.